नमस्कार दोस्तों, हिंदी सामान्य ज्ञान की यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ दिमाग को तेज करने वाले स्वादिष्ट और मज़ेदार खान पान के बारे में। आज के समय में तेज दिमाग का होना बहुत ही ज़रूरी है। हाल के कुछ सालों में कंपटीशन काफ़ी बढ़ गया है। अपने जीवन के हर मोड़ पर हमें कंपटीशंस का सामना करना पड़ता है, जिसके लिए तेज दिमाग की आवश्यकता होती है। अच्छे भविष्य के लिए तेज बुद्धि का होना बहुत ही ज़रूरी है। तेज दिमाग के लिए नियमित खान पान और नियमित दिनचर्या की ज़रूरत होती है। आजकल लगभग हर घर में याददाश्त कमजोरी की समस्या रहती है और रोज़मर्रा की तनाव के कारण छोटी छोटी बातें याद रखना भी मुश्किल हो जाती है। कमज़ोर याददाश्त के कारण खुद तो परेशान होते ही हैं, साथ में दूसरों लोगों को भी परेशानी झेलनी पड़ती है। अगर आप भी भूलने की आदत से परेशान हैं तो आज हम आपको कुछ ऐसी साधारण और मज़ेदार चीज़ों के बारे में बताने जा रहे हैं, जिन्हें खाकर आप अपने दिमाग को तेज और अपनी ब्रेन मेमोरी को सुपर बूस्ट कर सकते हैं। तो चलिए अब जानते हैं दिमाग को तेज करने वाले दिलचस्प खान पान के बारे में। पहला, बादाम। बादाम में एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं। रोजाना बादाम खाने से दिमाग को तेज बनाया जा सकता है। अच्छे परिणाम के लिए आप बादाम वाला दूध भी पी सकते हैं। बादाम को ब्रेन फ़ूड भी कहा गया है, इसीलिए अपनी ब्रेन पावर को बढ़ाने के लिए बादाम को जरूर खाएँ और खासकर भिगोए हुए बादाम खाना ज़्यादा फायदेमंद होता है। दूसरा, हल्दी। हल्दी दिमाग को बहुत ही लाभ पहुंचाती है। हल्दी सिर्फ खाने के रंग और स्वाद को ही नहीं बढ़ाती है, बल्कि इसके सेवन से आपका दिमाग भी शार्प बनता है। हल्दी का उपयोग करने से अल्जाइमर की बीमारी से बचा जा सकता है। यह दिमाग के डैमेज सेल्स को रिपेयर करने का भी काम करता है। तीसरा, ऑलिव ऑयल। ऑलिव ऑयल का तेल आपको न सिर्फ अच्छी स्किन प्रदान करता है, बल्कि आपके दिमाग के लिए भी बहुत अच्छा माना जाता है। ऑलिव ऑयल के इस्तेमाल से आप अपनी याददाश्त को भी बढ़ा सकते हैं। चौथा, ग्रीन टी। ग्रीन टी गुणों की खान है। दिमाग को शांत और एकाग्र करने में ग्रीन टी बहुत ही सहायक होती है। हरी चाय में पाए जाने वाले पॉलीफिनॉल दिमाग को तुरंत संतुलित करने में मदद करता है। प्रतिदिन दो से तीन कप ग्रीन टी का सेवन करना चाहिए, जिससे आप अपनी याददाश्त को बढ़ा सकते हैं। पांचवा, तुलसी। तुलसी को अमृत कहा गया है। तुलसी सिर्फ पूजा पाठ और धार्मिक दृष्टि से ही फायदेमंद नहीं है, बल्कि यह स्वास्थ्य की दृष्टि से भी बहुत महत्वपूर्ण है। प्रतिदिन दो से तीन तुलसी के पत्ते खाकर आप बार-बार भूलने की बीमारी से छुटकारा पा सकते हैं। छठा, अजवाइन की पत्तियां। अजवाइन की पत्तियों को अरोमा थेरेपी में इस्तेमाल किया जाता है। अजवाइन की पत्तियों में एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं, जो शरीर को स्वस्थ और दिमाग को तेज बनाने में मदद करते हैं। दिमागी शक्ति के विकास के लिए अजवाइन की पत्तियों का इस्तेमाल करना ना भूलें। सातवां, अखरोट।
अखरोट को ब्रेन फ़ूड कहा जाता है। अखरोट को फोड़ने पर यह अंदर से मनुष्य की दिमाग की तरह दिखता है। सिर्फ़ दिमाग की तरह दिखने की वजह से इसे ब्रेन फ़ूड नहीं कहा जाता है, बल्कि इसके गुणों की वजह से इसे दिमागी भोजन कहा जाता है। अखरोट में omega three fatty acid, protein, fibre और एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। रोज़ाना थोड़ी मात्रा में अखरोट खाने से भूलने की आदत दूर होती है और याददाश्त बढ़ने लगती है। आठवां, केसर। केसर को दुनिया का सबसे महँगा हर्ब या मसाला माना गया है। दुनिया का सबसे महँगा मसाला होने का मतलब भी यह सार्थक करता है क्योंकि केसर भोजन के स्वास्थ्य को दुगुना बढ़ा देता है। केसर का इस्तेमाल अनिद्रा दूर करने वाली औषधियों में किया जाता है। केसर के सेवन से दिमाग में ताकत मिलती है। नौवां, जायफल। जायफल में आदत को बढ़ाने वाले तत्व पाए जाते हैं। जायफल को खाना बनाते वक्त मसाले के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। दसवां, स्ट्रॉबेरी। यह रसीला फल आपको खाने में ज़रूर ही पसंद आता होगा। स्ट्रॉबेरी में एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन सी बहुत ही ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। मेमोरी लॉस से बचने के लिए स्ट्रॉबेरी का सेवन करना फ़ायदेमंद होता है। ग्यारहवां, काली मिर्च। काली मिर्च में पेपरिन नाम का तत्व होता है। यह रसायन बॉडी और ब्रेन सेल्स को रिलैक्स प्रदान करता है। डिप्रेशन की समस्या में यह पेपरिन रसायन बहुत ही कारगर है। इसलिए दिमाग को चुस्त दुरुस्त रखने के लिए रोजाना आप अपने भोजन में काली मिर्च का ज़रूर प्रयोग करें। बारहवां है टमाटर। टमाटर में लाइकोफिन नाम का एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है, जो शरीर को फ्री रेडिकल्स के दुष्प्रभाव से बचाते हैं। यह ब्रेन के सेल्स को क्षतिग्रस्त होने में भी रक्षा प्रदान करता है। तेरहवां, दालचीनी। दालचीनी में दिमाग को तेज करने वाले सारे गुण पाए जाते हैं। अल्जाइमर के मरीजों के लिए दालचीनी यह बेहतरीन औषधियों की तरह काम करती है। नियमित रूप से दालचीनी का सेवन से दिमाग हेल्दी रहता है और याददाश्त में इजाफा होने लगता है। चौदहवां, अलसी। अलसी के बीजों का सेवन करने से मस्तिष्क तेज बनता है। ब्रेन पावर को बढ़ाने के लिए अलसी का उपयोग ज़रूर करना चाहिए। अलसी के बीज में ढेर सारा प्रोटीन और फाइबर पाए जाते हैं। पंद्रहवां, दही। दही में कैल्शियम, फास्फोरस, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और भी कई तरह के मिनरल्स पाए जाते हैं। दही को नियमित रूप से ज़रूर खाना चाहिए। इससे सेहत को बहुत सारे फायदे होते हैं। यह शरीर में लाभदायक बैक्टीरिया को बढ़ाता है और शरीर को नुकसान पहुँचाने वाले बैक्टीरिया को खत्म करने में मदद करता है। दही में एमिनो एसिड पाया जाता है जो टेंशन को रिलीज करने में मदद करता है और दिमाग की पावर को भी बढ़ाता है। सोलहवां, मछली। मछली में ओमेगा थ्री फैटी एसिड पाया जाता है जो दिमाग को तेज करता है और याददाश्त को सुधारने का कार्य करता है। मछली खाने से दिमाग का विकास होता है। मछली को आंखों की रोशनी बढ़ाने वाला भी माना जाता है।
और इसे ब्रेन फ़ूड की श्रेणी में भी रखा गया है। आपको हर हफ़्ते में कम से कम एक बार मछली ज़रूर खानी चाहिए। तो दोस्तों, ये थे ब्रेन पावर को बढ़ाने वाले कुछ सबसे महत्वपूर्ण पौष्टिक आहार, जिनका उपयोग करने से आपकी दिमागी क्षमता बढ़ती है और आपकी याददाश्त में सुधार होने लगता है। इन घरेलू नुस्खों को अपनाइए और अपने जीवन को सुखमय बनाइए। आशा करते हैं कि आपका जीवन मंगलमय हो। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट व शेयर करना ना भूलें। और अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल हिंदी सामान्य ज्ञान को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त और उपयोगी टिप्स लेकर आते रहते हैं, जिससे कि आप अपने जीवन को सुखी बना सकते हैं और एक सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।